Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanu IAS. And in CSAT paper 2 previous year series, today we will discuss the series, uh, the puzzles asked in 2018 and 19. अब हमने 2016 और 17 की PUZZLE डिस्कस कर चुके हैं हम, अभी 2018 और 19 की PUZZLE हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए, अगर प्रीवियस ईयर का हम एनालिसिस करें तो उस केस में आप देखोगे कि हाँ जी 16 में आपके पास में 4 पजल्स थी, उसके बाद में 17 के अंदर भी हमारे पास में 4 पजल्स थी, बट नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम हो गए थे, ठीक है। 18 के अंदर आपके पास 1 PUZZLE थी, 19 में भी 1 PUZZLE पूछी गई थी और 2020 के अंदर कोई भी PUZZLE एग्जाम में नहीं थी। बट ये है कि हम इसके बेस पे ये नहीं कह सकते कि हाँ जी नेक्स्ट ईयर अभी आपके जो एग्ज़ाम है उसके अंदर कोई भी PUZZLE एग्ज़ाम में नहीं आएगी। Obviously we can expect 1 to 2 puzzles in your exam. Okay, अब देखिए कुछ स्टूडेंट्स ना CSAT को काफ़ी लाइटली लेके चलते हैं कि हाँ जी कोई नहीं हो जाएगा क्लियर, सिर्फ क्वालिफाइंग है। बट मैं आपको बता दूं कई बार लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई आ जाता है और 33% लेना भी मुश्किल हो जाता है। तो मैं ये नहीं कहती कि हाँ जी पूरा दिन आप CSAT के लिए प्रिपेयर करो, क्वांट लॉजिकल रीजनिंग इंग्लिश पढ़ो, बट डेली 1 आवर तो आपने डिवोट करना ही है। ज़्यादा टाइम आप जीएस पे लगाओ बट 1 आवर मिनिमम आप डिवोट करो CSAT के लिए भी। ओके, चलो तो फिर करें स्टार्ट। हाँ जी, वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में। हाँ जी, देखिए क्या है PUZZLE, देखो PUZZLE है आपके स्क्रीन पे, क्या है, A B C D are students, they are studying in 4 different cities. मैंने आपको पहले भी बताया जब भी आप PUZZLE को रीड करते हो तो पहले इंस्ट्रक्शन से स्टार्टिंग की कुछ लाइन से हमें आइडिया हो जाता है कि हमारी PUZZLE किस पे बेस्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, कह रहे हैं कि ए बी सी डी 4 स्टूडेंट्स हैं और वो अलग अलग सिटीज़ में पढ़ रहे हैं, they are P Q R S, not necessarily in the same order. They are studying in science college, art college, commerce college and engineering college. Further given that which are situated in different states, then states भी given है। तो यहाँ पे हमें पता चल गया कि हमारे पास में मल्टी वेरिएबल PUZZLE है and we solve the multi variable puzzle by using the table. Okay, अब हम क्या करेंगे कि टेबल लेंगे और साथ साथ जो आगे फर्दर इंफॉर्मेशन गिवन है उसको साथ साथ सॉल्व करते हुए चलेंगे। ऐसा नहीं करना कि पूरी PUZZLE को पहले रीड करना है फिर उसके बाद PUZZLE को सॉल्व करना शुरू करना है फिर उसको बार बार रीड करना है, तो उससे बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा आपका और PUZZLE एक्यूरेट बनने के भी चांस कम होते हैं। देखो तो जब भी PUZZLE करो तो हमने क्या करना है कि जो एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन है जो आपकी डायरेक्ट टेबल के अंदर पुट होती है उसको डायरेक्ट पुट करते हुए चलो और जो इन्फॉर्मेशन आपकी इनडायरेक्ट है उसको आप साइड में नोट डाउन करते चलो और जैसे ही वो रिलेट होती है वैसे ही उसको हम टेबल के अंदर पुट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए हम टेबल के अंदर क्या क्या कॉलम लेंगे, एक तो स्टूडेंट का नेम आ जाएगा, ठीक है, दूसरे उसके सिटी आ जाएगा, देन उसके कॉलेज के आ जाएंगे कि हाँ जी उसके बाद में आपके पास में आ जाएगा उसका स्टेट। ओके, हाँ जी, इस तरह से आ जाएगी आपके पास टेबल। अब देखो क्या क्या इन्फॉर्मेशन गिवन, क्या कह रहा है कि D is studying in Assam, D Assam में स्टडी करता है, तो सीधा डी के अंदर देखो स्टेट में हम क्या लिखेंगे, आसाम ले लेंगे। यहाँ पे आप डायरेक्टली इसको कर लोगे, नोट डाउन कर लिया हमने। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन क्या गिवन है, arts college is located in city S. Arts college S city के अंदर लोकेट कर रहा है। अब देखो यहाँ पे हमें नहीं पता कि हाँ जी ए बी सी डी में से कौन सा है। मैंने पहले भी बताया कि एक टर्म को हम सीक्वेंस वाइज ले लेंगे, तो यहाँ पे हमने नेम को सीधा ले लिया कि ए बी सी डी ले लिया हमने, ठीक है, और उसके बाद बाकी की इन्फॉर्मेशन उसके अकॉर्डिंग हम पुट कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे क्या है कि arts college is located in city S, ठीक है, विच इज इन राजस्थान। अब हमें नहीं पता कि ये इंफॉर्मेशन ए के लिए है, बी के लिए है या सी के लिए है, ठीक है, तो हम इसको अलग से नोट डाउन कर लेंगे। क्या कह रहा है, आर्ट्स कॉलेज, आर्ट्स कॉलेज यही है, देखिए arts college located in city S which is in Rajasthan. ये मैंने साइड में नोट डाउन कर लिया क्योंकि अभी हमें नहीं पता, पता कि हाँ जी हम इसको कहाँ पे पुट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट गिवन है A is studying in commerce college, A commerce college के अंदर है। अब यहाँ पे देखो आपके पास में है कि ये कॉमर्स के अंदर है, डन, दैट मीन्स कि ये अगेन यहाँ पे तो नहीं आ सकता। उसके बाद है B studying in city Q, B Q के अंदर बिलोंग करता है, ठीक है जी। यहाँ पे अब यहाँ पे देखो कि सिर्फ एक ऐसा कॉलम हमारे पास में है, एक रो ऐसी है जिसके अंदर, इसके अंदर कि ये हमारी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन फिट हो सकती है। अब देखो ए कॉमर्स है, दैट मीन्स कि ये यहाँ नहीं आ सकता, ठीक है। बी के लिए सिटी क्यू है, एस नहीं हो सकता। डी के लिए आसाम है और ये है राजस्थान, दैट मीन्स कि ये इंफॉर्मेशन हमारी कहाँ पे पुट हो सकती है, यहाँ पे हो जाएगी। This will be arts and this is Rajasthan. Okay, next science college is located in Kerala. कह रहा है कि साइंस का जो कॉलेज है वो केरला के अंदर है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमारे पास में जो कॉमर्स है, कॉमर्स का तो नहीं है ये, ठीक है ना। अब उसने साइंस के लिए कहा है, अब यहाँ पे भी नहीं आ सकता, दैट मीन्स कि यहाँ पे आएगा साइंस कॉलेज। क्या कह रहा है कि जो साइंस कॉलेज है that is in Kerala. Okay, अब यहाँ पे कॉलेज के अंदर रह गया कौन सा आपके पास में, देखो कॉमर्स हो गया हमारे पास में, आर्ट्स हो गया, साइंस हो गया, हाँ जी इंजीनियरिंग कॉलेज रह गया, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, इंजीनियरिंग। अब यहाँ पे स्टेट में से देखो क्या रह गया आपके पास में, गुजरात, राजस्थान, आसाम एंड केरला। गुजरात रह गया, गुजरात हमारा यहाँ पे आ जाएगा। अब देखो जो लेवल ऑफ PUZZLE है आप यहाँ से देख सकते हो कि अगर हम बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप करते हैं तो ये हमें बिल्कुल ईजी लग रही है। डन।
<coughs> अब यहाँ पे हमारे पास में दो सिटी रह गए, दो सिटी है, कौन सा, एक है पी और एक है आर। दैट मीन्स कि पी या तो यहाँ पे आ सकता है या फिर हमारे पास में यहाँ पे आ सकता है। अगर पी यहाँ पे आएगा तो यहाँ पे आ जाएगा आर, अगर यहाँ पे पी आएगा तो यहाँ पे आ जाएगा आर। क्लियर? हाँ जी, PUZZLE आपकी सॉल्व हो गई है। अब हमने क्या करना है, जस्ट आंसर करना है जो जो भी इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन है क्या है, A is studying in A, तो ए आप देखिए कहाँ पे है, गुजरात के अंदर, ठीक है। तो हमारे पास में आंसर क्या आ जाएगा, B Gujarat. Done. Next is science college is located in, science college कहाँ पे लोकेट कर रहा है, कौन सी सिटी के अंदर है। तो यहाँ पे देखिए साइंस कॉलेज हमने अभी फाइंड आउट किया था कि साइंस कॉलेज कहाँ पे है, क्यू सिटी के अंदर। So answer will be city Q. Okay, next is C is studying in, C study कर रहा है कौन से कॉलेज के अंदर, कौन से स्टेट के अंदर है उसका कॉलेज। तो यहाँ पे देखिए अपने पास में, हाँ जी, C is studying in city S college arts and this is in Rajasthan. तो अपने पास में यहाँ पे क्या आ जाएगा, दिस इज राजस्थान, ठीक है। अब देखो ऑप्शन के अंदर आपके पास सारा गिवन है, को साइंस कॉलेज, राजस्थान कॉलेज, तो अब साइंस के अंदर नहीं है, गुजरात के अंदर नहीं है, सिटी क्यू के अंदर नहीं है, तो ये कहाँ पे अपने पास में, राजस्थान के अंदर। तो answer will be Rajasthan. Okay, yes. Next देखिए, next question is which one of the following statement is correct. अब यहाँ पे फोर स्टेटमेंट्स हैं आपके पास में। First statement is D is not studying in city S. हाँ जी, अब देखो डी कह रहा है कि एस के अंदर स्टडी नहीं करता, तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि डी या तो पी के अंदर है या तो आर के अंदर है, तो ये क्या हो गया हमारे पास में, करेक्ट स्टेटमेंट होगी। डन। सिटी एस के अंदर तो नहीं है, हमें पता है कि जो सिटी एस है उसके अंदर सी स्टडी करता है, तो ये हमारे पास में करेक्ट स्टेटमेंट है। डन। हाँ जी, एक बार वैसे चेक कर लेते हैं, बाकी वैसे तो आंसर आ ही गया है हमारे पास में। A is studying in science college, A is studying in science college, देखिए रॉन्ग है, ए कॉमर्स के अंदर है। A is studying in Kerala, A is in Gujarat, ये भी रॉन्ग है। Engineering college Gujarat, engineering college is in Assam, ये भी रॉन्ग है। ये हमारे पास करेक्ट आंसर है। ओके, चलो तो नेक्स्ट देखिए, next question is which one of the following statement is correct engineer regarding the engineering college. Engineering college से रिगार्डिंग क्या स्टेटमेंट करेक्ट है? First is C is studying there, there means what? Yes, यहाँ पे देयर मीन्स क्या है, इंजीनियरिंग कॉलेज, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो सी इंजीनियरिंग कॉलेज के अंदर है, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं सी आर्ट्स कॉलेज के अंदर है, that means this is wrong. B studying there, B यहाँ पे हम देख रहे हैं साइंस कॉलेज के अंदर है, दैट मीन्स कि ये भी रॉन्ग हो गया। It is located in Gujarat, that means engineering college. It means what? It means engineering college. Engineering college is located in Gujarat? No, engineering college is located in Assam. Okay, that means this is again wrong.
D studying is there, D, अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि D is studying in engineering college, that means कि this is the correct statement. Okay, अब आगे देखिए, which one of the following statement is correct? Engineering college is located in Assam. Engineering college is located in Assam. Yes, ये बिल्कुल करेक्ट है अपने पास में। डन। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि सिक्स क्वेश्चंस आपके किस में से थे, ये इससे एक सिंगल PUZZLE में से थे। That means कि एक क्वेश्चन ढाई नंबर का हो गया आपके पास में, तो पंद्रह नंबर सीधे सीधे यहाँ से आपके PUZZLE के बन रहे हैं। डजेंट मैटर कि हाँ जी एक PUZZLE एग्जाम में आ रही है, एक PUZZLE एग्जाम में आ रही है, that means कि आप दस से पंद्रह नंबर तो एक्सपेक्ट कर ही सकते हो, और दस से पंद्रह नंबर एग्जाम के अंदर काफ़ी ज़्यादा मायने रखते हैं, ठीक है ना। Even single single marks important है। और आप देख रहे हो कि जो PUZZLE है, PUZZLE का लेवल भी कुछ ज़्यादा हाई नहीं आता है इसके अंदर, तो PUZZLE पे अगर आप थोड़ी सी भी प्रैक्टिस करोगे तो एग्जाम के अंदर ये आपके दस से पंद्रह नंबर तो पूरे पक्के हैं। ओके, हाँ जी, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, क्या है, अगेन एक सिंपल सा क्वेश्चन है आपके पास में, PUZZLE पे बेस्ड है, 2019 का क्वेश्चन है ये आपका, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या था, थ्री क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए थे, एक ही क्वेश्चन है, एक PUZZLE है, सिंपल सी PUZZLE है और उस पर थ्री क्वेश्चन है। अगेन आप कह सकते हो कि हाँ जी इंपॉर्टेंट कहेंगे इसको, ठीक है, क्योंकि अगर हम एक क्वेश्चन भी कंफर्मली कि हाँ जी एग्जाम में आएगा तो भी हम उस टॉपिक को इंपॉर्टेंट कहते हैं। तो यहाँ पे तो आपके थ्री टू फोर क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे देखिए क्या है, PUZZLE को रीड करते कह रहा है six student A B C D E F appeared in several test, there are total six person, इधर C और F score highest. अब यहाँ पे order and reasoning based, order and ranking based puzzle है, तो ये ऑर्डर इसका हमने देख रहा है। तो यहाँ पे देखो क्या कहा है, इधर C और F is highest, या तो C के हाईएस्ट है या फिर F के हाईएस्ट है। That means कि हम यहाँ पे अगर बना ले, एक C हो गया one two three four five and six, there are total six person. कह रहे हैं या तो C के हाईएस्ट स्कोर है या तो F का हाईएस्ट स्कोर है। तो it means कि दो पॉसिबिलिटीज बन रही है, C और दूसरा क्या है F। Done. आगे गिवन है आपके पास, whenever C scores the highest then E scores the least. अगर C के हाईएस्ट है तो E के क्या है, लीस्ट है, एक तरह से ये ऐसे है। Done. Whenever F scores highest then B score least, तो B के लीस्ट है। ये हमारे पास में कुछ कंडीशंस गिवन है। डन। अब यहाँ पे आगे गिवन है आपके पास, B scores the least in all the tests they got different marks. D score higher than A, D score higher than A, but they are close competitors. Close competitors means कि ये दोनों क्या आएंगे, साथ आएंगे हमारे पास में, ठीक है। D is greater than A, इनके बीच में अभी कोई नहीं आना, ठीक है। साथ में क्या कह रहा है, A score higher than B, A score higher than B, A का स्कोर B से भी हायर है, ठीक है, दैट मीन्स कि बी यहाँ पे हमारे पास में कहीं आएगा, ठीक है। हाँ जी, ए का स्कोर, सॉरी मैंने ये लेसर कर दिया है, यहाँ पे क्या कह रहा है, हाँ जी देखो उसने क्या कहा है कि बी स्कोर द लिस्ट, यहाँ पे है आपके पास D score higher than, D score higher than A, D का हायर है किससे, ए से, but they are close competitor, A score higher than B. अब जो ए का स्कोर है वो बी से हायर है, तो ए का स्कोर बी से हायर है, ये कहा है यहाँ पे इसने, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन में क्या गिवन है, C score higher than A, C score higher than A, इस तरह से कुछ बन रहा है आपके पास, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अब हम अगर इसको यहाँ पे पुट करते हैं, अगर हम इस इंफॉर्मेशन को यहाँ पे पुट करते हैं तो यहाँ पे देखो आ जाएगा डी ए बी। हम यहाँ पे अगर मैं लिखती हूँ डी ए बी, ऐसे भी मैं कर सकती हूँ इसको, ये ऐसे भी तो हो सकता था, बिल्कुल क्लियर है क्योंकि सी तो यहाँ पे ऑलरेडी है, डन। दूसरा देखिए इसी तरह से अगर हम यहाँ पे लेते हैं तो यहाँ पे भी बी यहाँ पे है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं ए ए आ गया, यहाँ पे डी आ गया और यहाँ पे सी आ गया। बट यहाँ पे ये ऐसे भी तो हो सकता है ए यहाँ पे आ जाए, डी यहाँ पे आ जाए, सी यहाँ पे आ जाए। दैट मीन्स कि यहीं से हमारे पास में कंफर्मेशन नहीं आ रही है। जो हमारे पास में कंफर्म इंफॉर्मेशन है वो इंफॉर्मेशन क्या है कि सी और ई, अगर सी के हाईएस्ट हैं तो ई के लोवेस्ट हैं, ठीक है, एफ के हाईएस्ट है तो बी के लोवेस्ट हैं, और हमारे पास में जो एग्जैक्ट गिवन है ऑर्डर वो ये है, ठीक है। अब आगे हम फर्दर क्वेश्चन देखते हैं कि हमसे पूछा क्या गया। तो यहाँ पे देखिए आप क्या है, if F stand second in the ranking then the position of B is, कह रहा है कि अगर एफ सेकंड है तो अब हमारे पास में क्या था, फर्स्ट देखो यही था हमारे पास में, हाँ जी, सी है तो ई है, एफ है तो क्या आएगा, बी है, डन। अब साथ में आपके पास में जो हम हमने फाइंड आउट किया था ऑर्डर वो क्या था आपके पास में, ये था। अब यहाँ पे क्या कह रहा है, इफ एफ स्टैंड्स सेकंड, अगर एफ सेकंड स्टैंड करता है दैट मीन्स कि हाईएस्ट तो नहीं है, ये वाला तो रॉन्ग हो गया हमारे पास पॉसिबिलिटी। तो क्या कह रहा है, अगर एफ सेकंड में है in that case what is the position of B. अगर हमें यहाँ पे कंफर्म है कि यहाँ पे एफ आएगा तो अब तो हम सीधा ही कह सकते हैं कि यहाँ पे क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा, यहाँ पे ए आ जाएगा और यहाँ पे बी आ जाएगा। हाँ जी, क्लियर। अब देखो कह रहे हैं कि बताओ बी की पोजीशन क्या होगी, तो बी की पोजीशन क्या होगी हमारे पास में, first second third fourth fifth, fifth.
हाँ जी, क्लियर। ऐसा नहीं है कि जस्ट आपके पास में जैसी PUZZLE दी हुई है तो आपको ये हो कि हाँ जी यहीं से ही मैंने इसको पूरा सॉल्व करना है। कुछ इन्फॉर्मेशन हमें क्वेश्चन से भी मिल जाती है, ठीक है ना। कुछ आपके पास में क्वेश्चन उसके ऊपर बेस्ड होते हैं। यस, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है if B score the list. हाँ जी, दैट मीन्स कि जो सेकंड वाली हमारी कंडीशन है वो लेंगे। ये क्या कह रहा है कि अगर बी लिस्ट है तो हमने क्या किया था कि अपने पास में जो एफ है, एफ हाईएस्ट है, यही निकल के आया था हमारे पास में। तो अब देखो if B scores least, that means कि ये वाली कंडीशन है, the rank of C will be, C का रैंक क्या होगा। तो अब देखो हमारे पास में जो इंफॉर्मेशन थी वो क्या थी। अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, बी यहाँ पे है तो मैं ऐसे भी कर सकती हूँ ना। देखो यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे आ जाएगा ए डी सी, यहाँ पे आ जाएगा अपने पास में ए डी सी। क्या थी आपके पास में जो ऑर्डर था, ऑर्डर आई थिंक हमारे पास में जो ऑर्डर था सी डी ए बी था ना। तो यहाँ पे देखिए इसको ऑर्डर को हम लगाते हैं सी डी ए बी, ये ऑर्डर है, क्लियर। तो मैं यहाँ पे सी को पुट कर दूँ, यहाँ पे डी को पुट कर दूँ, यहाँ पे ए को पुट कर दूँ, तो यहाँ पे ई आ जाएगा। एक तो ये हो गया। अब यहाँ पे ई की पोजीशन तो जरूरी नहीं है कि यही होगी, यहाँ पे इसको ऐसे भी तो हम कर सकते हैं। ध्यान से देखेंगे कि यहाँ पे आ जाए हमारे पास सी, यहाँ पे आ जाए डी, यहाँ पे आ जाए ए, ठीक है, और यहाँ पे आ जाए ई। ई की तो कोई आपके पास में कोई इंफॉर्मेशन गिवन ही नहीं है ना कि ई कहाँ पे प्लेस करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा बी। हाँ जी, क्लियर। तो अब देखो यहाँ पे आपके पास में इस केस के अंदर क्वेश्चन है कि सी का रैंक क्या होगा। तो अगर हम ये वाला केस लेते हैं तो सी का रैंक होगा थर्ड, ठीक है, और अगर हम ये वाला केस लेते हैं तो सी का रैंक होगा सेकंड। दैट मीन्स कि सी का रैंक या तो सेकंड हो सकता है या फिर थर्ड हो सकता है। There are two possibilities, so answer will be second और थर्ड। हाँ जी, क्लियर, ओके। तो नेक्स्ट देखते हैं हम। Yes, next is if E is ranked third, अगर ई का रैंक थर्ड है, ठीक है, दैट मीन्स कि यहाँ से हमें पता चल गया कि दो केस थे हमारे पास में, दूसरा केस था हमारे पास ये, और हमारे पास ऑर्डर क्या था सी डी ए बी। अब देखो कह रहा है if E ranked third, E का रैंक क्या है, थर्ड है, ई का रैंक थर्ड है, दैट मीन्स कि लिस्ट तो नहीं है, ये तो नहीं आएगा, थर्ड रैंक है तो ई कहाँ पे आएगा हमारे पास में, first second and third, E यहाँ पे आ गया, डन। अब कह रहा है कि अब बताओ आपके पास चार स्टेटमेंट्स है, E gets more marks than C, E gets more marks than C. तो अब यहाँ पे ये हम ये बन गया। अब बनाओ, ई के जो मार्क्स हैं वो ज़्यादा हैं C से, बताओ। हाँ जी जल्दी से देखेंगे, बताओ ई के मार्क्स ज़्यादा है C से? नहीं है, देखो यहाँ पे C के मार्क्स ज़्यादा है ई से, that means कि first one is wrong. Second है C gets more marks than D, obviously C gets more marks than D E, तो ये हमारे पास करेक्ट है। क्लियर? हाँ जी, आगे देखिए, वैसे तो आंसर आ गया, फिर भी फर्दर देख लेते हैं एक बार। ए इज रैंक्ड फोर, ए का रैंक क्या आएगा, फिफ्थ आएगा, ये भी रॉन्ग हो गया। डी रैंक्ड फिफ्थ, डी का रैंक ये भी रॉन्ग हो गया, क्योंकि उसने कहा है कि ए और डी ये तो हमारे पास में ऑलरेडी गिवन है, A is greater than D है। ओके क्लियर? हाँ जी, नेक्स्ट PUZZLE करते हैं हम। नेक्स्ट PUZZLE देखिए क्या है, यहाँ पे देखो अपने पास में इंफॉर्मेशन कुछ गिवन है, ठीक है, उसके हिसाब से यहाँ पे मैंने एक बार टेबल ले लिया सो that कि अभी हमें टेबल ना बनाने पड़े, ठीक है, आप यहीं पे डायरेक्ट डाटा पुट कर लोगे। पहले अब हम देखते हैं कि क्या है। तो ये यहाँ पे देखो क्या है, in an in in an university for the BTech program there are six student M N O P Q R are going to college different days from Monday to Sunday. यहाँ पे क्या कह रहा है कि आपके पास में सिक्स स्टूडेंट्स हैं और वो मंडे टू संडे कहाँ जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, ठीक है जी। अब यहाँ पे डेज गिवन है, number of students are six and days are seven. Okay, आगे क्या गिवन है आपके पास, they are belong in different cities, अलग अलग सिटीज से भी बिलोंग करने हैं, Patna, Goa, Lucknow, Kanpur, Chennai and Delhi. One day will be holiday, एक दिन उसमें से क्या हो जाएगा, हॉलीडे हो जाएगा। एंड उसके बाद में आपके पास इंफॉर्मेशन गिवन है। Then तो यहाँ से हमें क्या पता चल गया कि मल्टी वेरिएबल PUZZLE है, हमें टेबल ही लेनी पड़ेगी। तो यहाँ पे मैंने एक टेबल ले ली और टेबल के अंदर हमारे पास में क्या आएगा, एक तो डे आएगा, एक पर्सन का नाम आएगा स्टूडेंट का, और दूसरा आ जाएगा हमारे पास में सिटी। तो अब मैंने आपको पहले भी बताया कि एक वेरिएबल को आप एज it is लिख लिया करो। जैसे लास्ट के अंदर हमने जो फर्स्ट PUZZLE थी उसमें हमने नेम को ले लिया था, अब यहाँ पे किसको लें हम, नेम को ले, डे को ले या सिटी को ले। तो देखो अगर शेड्यूलिंग बेस्ड PUZZLE आ जाती है जहाँ पे हमें कंफर्म है कि ये तो भाई सीरियल वाइज ही होगा, ठीक है, तो हमें उसको सीरियल वाइज लेना है, इसका ध्यान रखना है। तो हमें पता है कि भाई Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ये हमारा डे सीरियल वाइज जाएंगे, तो हमें सीरियल वाइज जो है उसको एज it is लेना है और बाकी को इन्फॉर्मेशन को अकॉर्डिंगली पुट करना है। तो यहाँ पे उसने कहा है कि स्टार्ट कहाँ से करना, मंडे से। सो संडे से नहीं स्टार्ट करना, मंडे से आपने शुरू करना है। तो आप इसको कैसे लोगे, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Okay, अब देखिए यहाँ पे आपके पास में आगे क्या इंफॉर्मेशन गिवन है उसके अकॉर्डिंग हम चलेंगे।
कह रहा one day will be holiday among these days, the one who is going just after holiday belongs to Delhi. क्या कह रहा है कि जो हॉलीडे के बाद जा रहा है वो दिल्ली से बिलोंग करता है। अब मुझे ये नहीं पता कि यहाँ पे हॉलीडे कौन सा डे है, तो अब मैं कैसे बताऊँ कि हाँ जी दिल्ली से कौन बिलोंग करेगा, ठीक है। तो अभी भी मैंने आपको पहले बताया कि जो इन्फॉर्मेशन हमें नहीं पता उसको हम क्या करेंगे, साइड में नोट डाउन करते हुए चलेंगे। तो यहाँ पे क्या इन्फॉर्मेशन है हमारे पास में कि जो हॉलीडे है, हॉलीडे के बाद वाला दिल्ली से बिलोंग करता है, ठीक है। यहाँ पे हमने दिल्ली लिख लिया। O does not go on Friday, O Friday को नहीं जाता, that means कि यहाँ पे हम फ्राइडे <coughs> को ओ नहीं हो सकता। Done. M is going immediately after P, M is going immediately after P, that means कि पहले P आएगा और उसके बाद में कौन आएगा, M आएगा। Done. The one who is going on Tuesday belongs to Lucknow, Tuesday को जाता है जो वो लखनऊ से बिलोंग करता है। ये हम डायरेक्टली पुट कर सकते हैं क्योंकि ट्यूसडे यहाँ पे मेंशन कर दिया तो मैंने ट्यूसडे के लिए लखनऊ लिख दिया। ओके, हाँ जी। नेक्स्ट गिवन है there is a gap of two days between N and R. N और आर के बीच में दो दिन का गैप है, एन और आर के बीच में दो दिन का गैप है। अब यहाँ पे ये कुछ भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है और ऐसे भी हो सकता है, कंफर्म नहीं है। ऐसे भी हो सकता है कि एन ऊपर आएगा एन आर नीचे आएगा, या फिर आर ऊपर आएगा एन नीचे आएगा। डन। हाँ जी। उसके बाद में है there are five days gap between the person who is belonging to Kanpur and Chennai. अब कह रहा है कि पांच दिन का गैप है चेन्नई और कानपुर के बीच में। अब ये हमें यहाँ पे कंफर्मेशन क्या मिल रही है कि पांच दिन का गैप है, टोटल सेवन डेज है। That means कि सीधी सी बात है कि या तो यहाँ पे कानपुर वाला आएगा, ठीक है, और पांच दिन के गैप के बाद में यहाँ पे हमारे पास में चेन्नई वाला आएगा, सिंपल सी बात है। डन। या फिर यहाँ पे चेन्नई आएगा और यहाँ पे हमारे पास कानपुर आएगा। ओके, यस, that means कि मंडे, ट्यूसडे और आपका फ्राइडे, सैटरडे, संडे के अंदर से तो कोई भी दिन आपका हॉलीडे नहीं हो सकता, ये हमें कंफर्म है। आगे देखो, कह रहा है there is one holiday except Saturday, Saturday को हॉलीडे नहीं है, that means कि ये भी हॉलीडे नहीं हो सकता। तो हमें कंफर्म हो गया कि जो हॉलीडे या तो वेडनेसडे को होगी या फिर थर्सडे को होगी। R is going on the next day of holiday, R holiday के नेक्स्ट डे पे जा रहा है। हॉलीडे के नेक्स्ट डे पे सिटी कौन सा था हमारे पास, दिल्ली, और यहाँ पे हमें पता चल गया कि वो कौन, कहाँ, कौन है, आर है। That means कि ये हमें पता चल गया। डन, कि हॉलीडे के नेक्स्ट डे क्या आएगा, आर, और वो दिल्ली से बिलोंग करते हैं।
Q is going on Wednesday, Q Wednesday को जा रहा है, दैट मीन्स कि यहाँ पे भी हॉलीडे नहीं आ सकती क्योंकि यहाँ पे Q आ गया है। And is not immediately followed by R, और इससे पहले हमारे पास में R नहीं आ सकता, ये ये कह रहा है। क्लियर? हाँ जी, Q is going on Wednesday and is not immediately followed by R. Q belongs to Patna, Q Patna से बिलोंग करता है। M does not belongs to Kanpur, M Kanpur से बिलोंग नहीं करता। अब देखो पहले, इससे पहले यहाँ पे ये देखो जो मेन पॉइंट है दैट इज हॉलीडे, क्योंकि अगर हॉलीडे का हमें पता चल जाता है तो ये हमारी इंफॉर्मेशन पुट हो जाती है। तो हमें पता चल गया कि यहाँ पे वेडनेसडे को हॉलीडे नहीं हो सकती, दैट मीन्स कि यहाँ से हमें पता चल गया कि मंडे को नहीं हो सकती, ट्यूसडे को नहीं हो सकती, वेडनेसडे को नहीं हो सकती, फ्राइडे को नहीं हो सकती, सैटरडे गिवन था, that means Saturday is not holiday, and Sunday को जो जा रहा है दैट इज फ्रॉम चेन्नई और कानपुर, दैट मीन्स कि सैटरडे संडे को भी नहीं हॉलीडे, तो हॉलीडे किस दिन हो गई? थर्सडे को। This is holiday. अब जैसे ही हमें हॉलीडे का पता चला है तो वहीं से हमारे पास में इंफॉर्मेशन क्या पुट हो रही है कि हॉलीडे के नेक्स्ट डे आर जा रहा है जो कि दिल्ली से बिलोंग करता है, ठीक है। हाँ जी, तो यहाँ पे हमारे पास में क्या आ जाएगा? R and he is from Delhi. Okay, अब देखो आर और एन के बीच में कितना का गैप था? टू का गैप था, दैट मीन्स कि यहाँ पे आपके पास में वन टू, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारे पास एन, यहाँ पे आर आ नहीं सकता। ये इंफॉर्मेशन हमारी एग्जैक्ट पुट हो गई यहाँ पे, क्लियर। हाँ जी, नेक्स्ट है हमारे पास कि P के बाद आएगा M, तो P के बाद में यहाँ पे हमारे पास में स्पेस यहीं पे बची है दो के लिए, तो यहाँ पे P के बाद में कौन आ गया? M आ गया। अब एक पर्सन बच गया, that will be O, simple. अब यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है ये, the one who is going just before M, जो M से पहले जा रहा है दैट बिलोंग्स टू गोवा, M से पहले गोवा, ये आ गया हमारे पास में। अब साथ में अब जो इंफॉर्मेशन हमने फाइंड आउट करनी है वो ये है, और ये क्या थी, M does not belongs to Kanpur, M Kanpur से बिलोंग नहीं करता, M कानपुर से नहीं बिलोंग करता, दैट मीन्स कि M कहाँ से बिलोंग करता है, चेन्नई से। अगर M चेन्नई से बिलोंग करता है दैट मीन्स कि O कहाँ से बिलोंग करता है, कानपुर से। PUZZLE सॉल्व। हाँ जी, क्लियर है सभी को? तो इस तरह से हम PUZZLE को सॉल्व कर लेंगे। अब इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन देखिए क्या है। सबसे पहले हमारे पास में जो अभी मैंने यहाँ पे PUZZLE सॉल्व करी है, ठीक है, यही सेम हमने यहाँ पे ले लिया सो दैट कि क्वेश्चन हम साथ साथ सॉल्व कर सकें। तो यहाँ पे देखो क्या है, who among the following going to the college on Friday. Friday को कौन जा रहा है, तो देखो यहाँ पे फ्राइडे देखिए, फ्राइडे को कौन जा रहा है, आर, जो कि दिल्ली से बिलोंग करता है। यहाँ पे क्या गिवन है, R, so answer will be C, option R. हाँ जी, who among the following belongs to Kanpur, Kanpur से कौन बिलोंग करता है, कौन बिलोंग करता है, O, so O will be the correct answer, option B.
Okay, yes, next देखिए, next on which day Q is going to college. Q college को किस दिन जा रहा है? ये क्यू है और ये क्यू हम देख रहे हैं कब जा रहा है, वेडनेसडे को जा रहा है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा हमारे पास में, Wednesday. Yes, next question is who among the following going to college just before holiday. Holiday से पहले कौन जा रहा है? तो हॉलीडे कब थी? थर्सडे को थी, और थर्सडे से पहले है वेडनेसडे को कौन जा रहा है? क्यू, जो कि बिलोंग करता है पटना से। तो यहाँ पे अपने पास में आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी क्यू। क्लियर? हाँ जी, तो देखो अगर आप इस तरह के पजल्स को इजीली सोल्व कर पा रहे हो देन वेल एंड गुड। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप सिर्फ PUZZLE जो है, PUZZLE की प्रैक्टिस भी कर सकते हो। PUZZLE की प्रैक्टिस के लिए भी हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक गिवन है, ठीक है ना, तो लिंक वहाँ से आप लेंगे और वहाँ से सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हो। इसके अलावा अगर किसी स्टूडेंट को लग रहा है कि हाँ जी वो क्वांट, लॉजिकल रीजनिंग, इंग्लिश सभी पार्ट के अंदर, अ, थोड़ा सा वीक है या उसको प्रैक्टिस की ज़्यादा ज़रूरत है, इन दैट केस आपके पास हमारा कंप्लीट कोर्स भी है अभिपीडिया की तरफ से, you can take the complete course. अगर आपको लगता है कि हाँ जी क्वांट सेक्शन मेरा वीक है, then you can take only the quant. अगर आपको लगता है लॉजिकल रीजनिंग में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, then you can take only the logical reasoning. Okay, हाँ जी, तो PUZZLE अगर आप सॉल्व कर पा रहे हो देन वेल एंड गुड, नहीं तो PUZZLE पे प्रैक्टिस जरूर कर लेना। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है from which place P belongs to. P कहाँ से बिलोंग कर रहा है? तो पी हम यहाँ पे देख रहे हैं कहाँ से बिलोंग कर रहा है, गोवा से। So option D will be the correct answer. Okay, yes, so it was all for today. Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर प्रीवियस ईयर के कुछ और क्वेश्चंस लेके। Thank you.